आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें दिए गए स्टेटमेंट्स को पढ़कर बताना है कि cycas और pinus के बारे में इनमें से कौन सा करेक्ट है। अब ये दोनों जो हमें नाम दे रखे हैं ये असल में साइंटिफिक नेम्स हमारे प्लांट किंगडम के अंडर आते हैं, प्लांटी में आते हैं। और प्लांट किंगडम में भी हम देखेंगे कौन से ग्रुप में हम इन्हें प्लेस करते हैं। ये होते हैं दोनों के दोनों जिम्नोस्पर्म्स। ये तो हम जानते ही हैं कि जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स ये दोनों जो ग्रुप्स हैं हमारे प्लांट किंगडम में, इन्हें फेनेरोगैम या सीड बेयरिंग प्लांट्स कहा जाता है। सीड हैबिट ये शो करते हैं। लेकिन जिम्नोस्पर्म्स ऐसे सीड बेयरिंग प्लांट्स हैं जिनके पास फ्लावर या फ्रूट नहीं होता, क्योंकि इनके जो ओव्यूल्स होते हैं ये ओवरी के अंदर एनक्लोज नहीं है, नेकेड ओव्यूल्स यहाँ पर हमें मिलेंगे। तो cycas और pinus ये दोनों सबसे कॉमनली जाने जाने वाली स्पीशीज़ हैं जिम्नोस्पर्म्स की, लेकिन इनके भी कुछ डिस्टिंक्ट कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं जिससे इन्हें हम इजीली एक दूसरे से डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। तो यहाँ पर इनके बारे में जो ऑप्शन बी में हमें स्टेटमेंट दिया हुआ है ये बिल्कुल सही है। cycas के केस में स्टेम अनब्रांच्ड होती है, जबकि pinus में हमें ब्रांच स्टेम मिलेगी। तो मेन डिफरेंस तो यही हो गया, इन्हें देख के हम इजीली फ़र्क पता लगा सकते हैं इनकी मॉर्फोलॉजी में। ये एक सिंपल डिफरेंस है कि cycas में अनब्रांच्ड जबकि हमें pinus में ब्रांच स्टेम मिलती है। और दूसरी चीज़, अगर हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की भी बात करें तो हम देखेंगे कि pinus के केस में ये बाइसेक्सुअल होता है, जैसा कि यहाँ पर लिखा भी हुआ है। pinus में मेल और फीमेल स्ट्रोबिलाई, स्ट्रोबिलाई से हमारा क्या मतलब है, स्ट्रोबिलाई प्लूरल हो गया और स्ट्रोबिलस होता है हमारा सिंगुलर टर्म कोन्स के लिए, जिनके ऊपर सेक्सुअल स्ट्रक्चर्स हमें प्लेस्ड मिलते हैं, स्पोरेंजिया वगैरह मिलते हैं जिम्नोस्पर्म्स के। तो यहाँ पर कह रहा है कि pinus में मेल और फीमेल दोनों तरह के कोन्स एक ही प्लांट के ऊपर होंगे, यानी इसको हम क्या कह सकते हैं, बाइसेक्सुअल कह सकते हैं या इसको हम मोनोशियस कह सकते हैं। तो pinus मोनोशियस हो गया, जबकि cycas के केस में मेल और फीमेल डिफरेंट प्लांट्स पे मौजूद होते हैं, तो ये हमारा यूनिसेक्सुअल या डायोशियस टाइप का प्लांट हो गया। तो मेनली यही दोनों डिफरेंसेस हैं जिनके बेसिस पे cycas और pinus में हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी हम कर देंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।